नमस्कार मित्रों, आप सभी का फिर से एक बार हार्दिक स्वागत है Satya Dharm Gyan YouTube channel पर। दोस्तों, आज हम तेज पत्ते से होने वाला एक ऐसा उपाय बताने जा रहे हैं जो कितना भी रूठा प्यार हो, पति पत्नी हो, प्रेमी प्रेमिका हो, अगर किसी के बीच कोई भी ऐसी अड़चन, ऐसी समस्या है जिससे दोनों के बीच मनमुटाव की स्थिति बनी हुई है या कोई किसी को छोड़कर के जा रहा है, आप उसे बहुत ज्यादा प्रेम करते हैं, निस्वार्थ भाव से प्रेम करते हैं, उसके बिना आप रह नहीं पा रहे हैं या आपका पार्टनर किसी तीसरे के आकर्षण में जा रहा है, तो इस उपाय को अवश्य कर लें, वह आपके बिना रह नहीं पाएगा। दोस्तों, यह उपाय बहुत ही सरल और आसान होने वाला है, लेकिन आपको उपाय तभी करना है जब आप किसी से सच्चा प्रेम करते हैं। अगर आप उसे हमेशा के लिए अपना बनाना चाहते हैं, आपके अंदर कोई स्वार्थ की भावना नहीं है, तभी आपको उपाय करना चाहिए। टाइम पास के लिए उपाय बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो भी उपाय हम आपको बताते हैं वह पवित्र उपाय होता है जो पवित्र रिश्ते के लिए लाभकारी होता है। तो ध्यान रहे, अपने पवित्र प्रेम के लिए इसे करना है। तो उपाय जानने के लिए वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिए और ध्यान से सुनते रहिए। मित्रों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए ताकि आपको ऐसे ही जानकारियां मिलती रहे। साथ ही साथ अगर आप हमसे अपना कुंडली दिखाना चाहते हैं, अपने प्रेम के बारे में कुछ पूछना चाहते हैं या किसी भी प्रकार की समस्या का समाधान पाना चाहते हैं तो वीडियो के अंदर और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारा नंबर मिल जाएगा। आप दो सौ रुपए की फीस देकर के डायरेक्ट फोन कॉल के थ्रू हमसे परामर्श ले सकते हैं। आइए अब सीधा उपाय की तरफ आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, इस उपाय को आप सप्ताह में किसी भी दिन कर सकते हैं। तो उपाय शुरू करने से पहले आपको स्नान आदि से निवृत्त हो जाना है, यानी आपको स्वच्छता के हालत में उपाय करना है और स्वच्छ वस्त्र धारण करके उपाय के लिए बैठना है। आपके घर पर ही एकांत स्थान पर उपाय के लिए बैठना है। कोई भी आपको उपाय करते समय डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए। आपको बैठते समय अपने साथ एक सफेद रंग का कागज का टुकड़ा लेना है या फिर आप सफेद कपड़े का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको उसका कुछ विशेष नहीं करना है, बाद में आप उसे दोबारा इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद आपको एक तेज पत्ता अपने साथ में रखना है। तेज पत्ता हर एक घर में मिल जाता है और साथ में आपको लेनी है थोड़ी सी हल्दी। आप इसे किसी भी पात्र पर, कटोरी पर रख सकते हैं। आपको तेज पत्ते को बिल्कुल अपने सामने जमीन पर रख देना है और जो आपके पास हल्दी है उस हल्दी में से थोड़ी सी हल्दी आपको तेज पत्ते के ऊपर रख देना है। बिल्कुल नाम मात्र आपको रखना है और थोड़ी सी हल्दी अपने उल्टे हाथ की हथेली पर रखना है। हथेली आपको खुली रखनी है, हथेली बंद करने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद आपको क्या करना है, जिस हथेली में आपने हल्दी रखा है उसे अपने दूसरे हाथ से ढक लेना है, यानी सीधा हाथ उसके ऊपर रख देना है और आंखें बंद करके जिस व्यक्ति के लिए यह उपाय कर रहे हैं, चाहे वह स्त्री हो या पुरुष हो, उसका स्मरण करना है, उसको सोचना है, अच्छे से याद करना है। जब आप उसे पूरी तरीके से याद कर लेंगे तब आपको एक बीज मंत्र बोलना है। क्रीम यश बहुत छोटा सा मंत्र है, आप इसे बड़ी आसानी से बोल सकते हैं और यश के बाद आपको उस व्यक्ति का नाम लेना है जिसके लिए आप यह उपाय कर रहे हैं। इस मंत्र को आपको 11 बार बोलना है, क्रीम यसना। दोस्तों, जब आप 11 बार मंत्र को बोल लेंगे उसके बाद आपने जो हाथ में हल्दी रखी है उसे और तेज पत्ते को जो आपके सामने है उन सभी को सफेद कागज में रखना है। जो कागज आपने पहले लेकर के बैठा हुआ था या कपड़ा लेकर के बैठा हुआ था उसी में इन सभी चीजों को रख देना है और इसकी पुड़िया बना लेनी है। अब आपको इस पुड़िया को या पोटली को अपने घर में एक स्थान पर, कोई भी पवित्र स्थान पर या मंदिर में चुपचाप संभाल करके रख लेना है और अगले दिन कागज को या कपड़े को खोल करके तेज पत्ते को तोड़ करके चुरमुर बना लेना है और इसे घर से बाहर लेकर के जाना है। अगर आप चाहें तो आप इसे कपड़े के साथ भी ले सकते हैं या ऐसे ही हाथ में लेकर के जा सकते हैं। घर से बाहर ले जाकर आपको इसे कहीं भी बिखेर देना है। दोस्तों, इतना उपाय करने के बाद जो भी सामने वाला व्यक्ति है वह आपके करीब आने लगेगा। अगर आपसे रूठ गया था, आपसे बातचीत नहीं कर रहा था तो वह खुद से आपको मनाएगा, आपसे माफी मांगेगा। बस आपको इस उपाय को पवित्र प्रेम के लिए ही करना है और सच्ची श्रद्धा और विश्वास से करना है। आपको इसका बहुत ही बेहतरीन परिणाम प्राप्त होगा। तो मित्रों, उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।